हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे mobile processor क्या होता है, कैसे काम करता है, कैसे बनाया जाता है और mobile में इसका क्या काम होता है। मेरा नाम है azeem, आप देख रहे हैं online azeem. तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहली बात, mobile processor क्या है? mobile processor ऐसा डिवाइस होता है जो हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर के बीच कम्युनिकेशन स्थापित करता है। mobile processor एक चिप होता है जिसके अंदर लाखों करोड़ों ट्रांजिस्टर्स लगे होते हैं जो सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर के बीच कम्युनिकेशन करता है। जैसे हम mobile को कोई कमांड देते हैं तो processor ही होता है जो हमारे कमांड को समझता है और उसे प्रोसेस करके हमें उसका डेटा प्रदान करता है। जैसे कि हमने किसी ऐप को टच किया, किसी गेम को टच किया, तो वो समझ जाएगा कि हम उस ऐप को या उस गेम को चालू करना चाहते हैं और फिर वो हमें उसका रिजल्ट डिस्प्ले में शो कर देगा। तो मेन processor का यही काम होता है। इसे हम एक छोटे से एग्जाम्पल से समझ लेते हैं। मान लीजिए कि दो लोग हैं, एक चाइनीज आदमी है और एक इंडियन आदमी है। अब दोनों को आपस में मिलजुल के काम करना है। अब चाइनीज वाला आदमी जो भी चीज़ चाइनीज में बोलेगा वो इंडियन आदमी को समझ में आएगा नहीं, और इंडियन आदमी जो hindi में उसको बोलेगा वो चाइनीज आदमी को समझ नहीं आएगा। अगर मान लीजिए कि दोनों जानते हैं इंग्लिश, तो इंग्लिश जो है वो हो गया processor और इंडियन आदमी हो गया सॉफ्टवेयर और चाइनीज आदमी हो गया हार्डवेयर। तो हार्डवेयर, हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर के बीच में जो कम्युनिकेशन कर रहा है इंग्लिश लैंग्वेज, वो हो गया आपका processor. तो आप इस एग्जांपल से समझ सकते हैं कि processor एक्चुअल में क्या काम करता है। तो मेन processor का यही काम होता है। अब कोई भी mobile लेने से पहले हमें कुछ चीज़ों का ध्यान रखना होगा कि उसमें कौन सा processor लगा है, उसकी स्पीड कितनी है। तो इस सेक्शन में आइए बात कर लेते हैं डिटेल से।
अभी मजा आएगा ना भिड़ो।
तो इसके लिए मैंने मेजरली चार टॉपिक्स बनाए हैं जिसके बेसिस पे आप किसी भी processor को मेजर कर सकते हैं, नाप सकते हैं कि उसकी स्पीड कितनी है, उसका परफॉर्मेंस कैसा होगा और एटसेट्रा सारी चीजें। आपको ये चीज एकदम क्लियर समझ में आ जाएगी कि उस processor में कितना दम है। पहला टॉपिक है आर्किटेक्चर। आर्किटेक्चर क्या होता है पहले ये समझ लेते हैं। तो आर्किटेक्चर होता है एक प्रकार का नक्शा। एक कंपनी है arm. arm का फुल फॉर्म है एडवांस रिस्क मशीन्स। arm एक ऐसी कंपनी है जो दूसरी कंपनियों को नक्शा देती है। तो आइए इस चीज को हम एक एग्जांपल के साथ समझ लेते हैं। मान लीजिए आपके पास एक छोटी सी जमीन है। अब आपके हिसाब से उसमें एक किचन और एक रूम बन सकता है, लेकिन अगर आप उसे किसी अच्छे इंजीनियर को दिखाएंगे तो हो सकता है वो उतनी ही जमीन में एक किचन एक रूम के साथ में आपको लेट बात भी दे दे।
तो यही होता है नक्शा बनवाने का सही रीजन। एक्चुअल में जो arm है वो यही काम करता है कि छोटी से छोटी जगह में बेहतर से बेहतर नक्शा कैसे बनाया जाए, और यही नक्शा वो दूसरी कंपनियों को देता है, जैसे कि क्वालकॉम, mediatek, exynos, इन सारी कंपनियों को, और भी बहुत सी कंपनियां हैं जो processor बनाती हैं, इन सारी कंपनियों को जो है arm नक्शा देता है ताकि वो बेहतर से बेहतर processor उस नक्शे में डिजाइन कर सकें। तो बेसिकली arm का यही काम है। ये जो कंपनी है ये भी अपने आप को धीरे-धीरे डेवलप करते जा रही है। इसके पहले पुराने जो मॉडल आते थे उनका नाम था Cortex A twenty, Cortex A fifty six, Cortex A fifty seven. अब आ रहे हैं जो नए डिजाइन्स, उसमें आ रहे हैं Cortex A seventy seven, Cortex A seventy eight. तो इस नंबरों से आप इतना समझ लीजिए, जितने बड़े नंबर उतना ही बेहतर आपका आर्किटेक्चर है उसका। अब सेकंड टॉपिक है टेक्नोलॉजी, कि किस टेक्नोलॉजी पे बेस्ड है वो processor. जैसे कि पहले के जो पुराने प्रोसेसर्स थे उसमें जो ट्रांजिस्टर्स लगे हुए होते थे वो काफी बड़े होते थे। इससे नुकसान क्या होता था, पावर कंजप्शन बढ़ता था और उसकी स्पीड कम हो जाती थी। अब जो आ रहे हैं वो प्रोसेसर्स छोटे से छोटे ट्रांजिस्टर का यूज कर रहे हैं। सारी कंपनियां, भीड़ लगी हुई है सारी कंपनियों की, छोटे से छोटा ट्रांजिस्टर तैयार करना है जिससे स्पीड भी बढ़ सके और पावर कंजप्शन भी कम हो सके। ये दोनों चीजें बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ट्रांजिस्टर का साइज जितना ज्यादा छोटा होगा उतना ही आपका processor बेहतर परफॉर्म करेगा और उतना ही पावर कंजप्शन कम होगा। तो इससे दोनों साइड से फायदा है। तो आज के टाइम पे सारी कंपनियां अपने फ्लैगशिप प्रोसेसर्स छोटे से छोटा बनाने की होड़ में लगे हुए हैं। अभी तक सबसे छोटा processor बहुत सारी कंपनियों का आ चुका है जो कि है पांच नैनोमीटर का। तो ये भी चीजें ख्याल रखने वाली हैं कि आप जो processor चूज कर रहे हैं उसकी जो टेक्नोलॉजी है वो किस बेस पे है, कि वो दस एन एम पे बना हुआ है, आठ एन एम पे बना हुआ है, सात एन एम पे बना हुआ है या पांच एन एम पे बना हुआ है। तो आप इतना समझ लीजिए, जितने इस टेक्नोलॉजी में जितने छोटे नंबर्स उतना ही बेहतर परफॉर्मेंस और उतना ही कम पावर कंजप्शन। अब थर्ड टॉपिक में आ जाते हैं। थर्ड टॉपिक है हमारा नंबर ऑफ कोर्स। अब ये तो कॉमन सी चीज़ है, आपने सुना ही होगा कि तेरे processor में कितने कोर लगे हुए हैं, मेरे processor में इतने कोर लगे हुए हैं।
हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा, चल।
तो इस चीज़ को भी हम अच्छे से समझ लेते हैं कि नंबर ऑफ कोर्स होते क्या हैं। तो इसे भी हम एक छोटे से एग्जाम्पल से समझते हैं। मान लीजिए कि मैं एक processor हूं, अब मेरे ये दो हाथ हैं, तो मैं एक हाथ से दूसरा काम कर सकता हूं और दूसरे हाथ से दूसरा काम कर सकता हूं, यानी कि मैं एक साथ दो काम कर सकता हूं। तो मैं हुआ dual core processor. अब वैसे ही quad core processor है, हेक्सा कोर processor है, octa core processor है। तो इसी बेसिस पे आप समझ सकते हैं कि अगर मेरे चार हाथ होते, ये दो हैं, साथ में और दो होते, तो इनके साथ में चार काम आसानी से कर सकता था।
क्योंकि मेरे पास चार हाथ हैं तो मैं चार अलग अलग काम कर सकता हूँ। इस हिसाब से मैं quad core processor हो गया। अब मान लीजिए कि मेरे छह हाथ हैं, वैसे ही आठ हाथ हैं। अगर मेरे आठ हाथ हो गए तो कोई एक अगर मेरे को बड़ा काम करना है या ज़्यादा भारी काम करना है तो मैं तीन हाथ उसमें लगा सकता हूँ। बाकी के बचे पाँच हाथों में दो हाथ किसी एक काम में लगा सकता हूँ और तीन अलग अलग कामों में एक एक हाथ लगा सकता हूँ। अब वो मेरी क्षमता के ऊपर डिपेंड करता है कि मेरा processor कैसा परफॉर्म कर रहा है। तो उस हिसाब से आप समझ सकते हैं कि कोर्स का क्या महत्व है। जितने ज़्यादा कोर्स होंगे, processor उतना ही ज़्यादा बेहतर आउटपुट आपको दे सकता है। तो ज़्यादा कोर्स, नंबर ऑफ़ क्वांटिटी में जितने ज़्यादा कोर्स होंगे उतना ही बेनिफिट है। तो चौथे टॉपिक पे आ जाते हैं, फ्रीक्वेंसी। फ्रीक्वेंसी को हम क्लॉक स्पीड भी कह सकते हैं। क्या है, processor में एक छोटी सी क्लॉक लगी होती है जो उसकी स्पीड नापती है कि एक्चुअल में processor की परफॉर्मेंस कैसी है, वो कितना स्पीड से चल रहा है और कितना काम कर रहा है। इसको हम नापते हैं मेगाहर्ट्ज या गीगाहर्ट्ज से। अभी जो चल रहा है वो गीगाहर्ट्ज ही चल रहा है, क्योंकि पुराने प्रोसेसर्स में मेगाहर्ट्ज आता था, वो थोड़ी कम स्पीड होती है, उसके ऊपर की स्पीड होती है गीगाहर्ट्ज। नॉर्मल सी भाषा में मैं आपको ये समझा देता हूँ कि गीगाहर्ट्ज होता क्या है। अगर मान लीजिए वन गीगाहर्ट्ज processor है आपके mobile में लगा हुआ, तो वो वन गीगाहर्ट्ज processor एक सेकंड में दस करोड़ बार काम करेगा। अब उसे एक काम करने के लिए दस करोड़ बार काम करना पड़े, चाहे दस करोड़ अलग अलग काम करना पड़े, लेकिन वो एक सेकंड में दस करोड़ बार काम कर सकता है। ये आपके processor की क्षमता है।
हाय ये तो लेटेस्ट न्यूज़
तो अब इससे आप समझ सकते हैं कि किसी processor में 1.5 गीगाहर्ट्ज स्पीड होती है, किसी processor में 2 गीगाहर्ट्ज स्पीड होती है, किसी processor में 2.5 गीगाहर्ट्ज होती है। अभी जो मैक्सिमम चल रहा है 3.1 3.2 गीगाहर्ट्ज की ही स्पीड जो है वो टॉप में चल रही है, जो कुछ फ्लैगशिप processor आपको देते हैं। बाकी नॉर्मल अगर मिड रेंज बजट में अगर आप जाएँगे तो इतनी स्पीड देते नहीं है, वो टू गीगाहर्ट्ज के आसपास की ही स्पीड रहती है। तो इससे आप ये समझ सकते हैं कि जितना ज़्यादा गीगाहर्ट्ज की ताकत होगी उतना ही आपका processor जो है वो बेहतर काम करेगा और बेहतर परफॉर्मेंस देगा। तो अब आप इन चारों चीज़ों से ये कंक्लूजन निकाल सकते हैं कि अगर स्टेप बाय स्टेप इन चारों चीज़ों को आपने समझ लिया है तो आप एक अच्छा processor चुन सकते हैं। अगर आप किसी किन्हीं दो processor को कंपेयर कर रहे हैं तो शुरू से लेके चारों पॉइंट में कंपेयर करिए। अगर आप चारों पॉइंट पे कंपेयर करेंगे उस processor को, तभी आपको एग्जैक्ट पता चल पाएगा आप जो processor देख रहे हैं उनमें से ज्यादा बेहतर कौन है। इसे भी हम एक एग्जाम्पल से समझ लेते हैं
अबे जल्दी बोल कल सुबह पनवेल निकलना है।
कि मान लीजिए आप दो प्रोसेसरों के बीच में कंपैरिजन कर रहे हैं। एक processor है 26 nm के टेक्नोलॉजी पे बेस्ड और एक processor है 5 nm की टेक्नोलॉजी पे बेस्ड। लेकिन जो 26 nm वाला processor है उस processor में 10 कोर दिए हुए हैं, वो deca core processor है। और ये जो 5 nm वाला processor है, मान लीजिए फॉर एग्जांपल के लिए कि इसमें चार कोर हैं, ये quad core processor है। तो आप बोलेंगे कि नहीं भैया उसमें तो दस कोर दिए हुए हैं, तो नहीं भाई वो दस कोर दिए हुए हैं वो अलग चीज है, लेकिन अगर शुरू के आप तीन चीजों को अगर कंपेयर नहीं करेंगे तो आपका ये कंपैरिजन बेकार है। मेरे हिसाब से इस कंपैरिजन में आपका पांच एन एम वाला processor ज्यादा अच्छा परफॉर्मेंस देगा आपको। तो इसलिए इस चीज को हमेशा ध्यान में रखें कि टोटल हर चीज आपको कंपेयर करनी है। अगर आप किसी एक चीज को भी छोड़ देंगे तो उससे आपका कंपैरिजन गलत हो जाएगा, गड़बड़ हो जाएगा। उम्मीद करता हूं आपको processor के बारे में अच्छे से समझा पाया होऊंगा और आप समझ पाए होंगे। अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें, जिससे मेरे वीडियोस आपके तक जल्द से जल्द पहुंच सके। जय हिंद।